हम किसी भी त्योहार जैसे दिवाली, होली, जनम दिन, क्रिस्मस, नया साल, आधी पर अपने दोस्तों को कार्ड भेजते हैं इसके लिए हम दुकानों में जा जाकर टू डामेशनल कार्ड लाते हैं जो सपार्ट होते हैं और जो एक बार पढ़कर कच्रे के डब्बे में फैंक दिये जाते हैं लेकिन आप बना सकते हैं एक 3D कार्ड, वो भी घर में पड़ी फालतू चीजों से और आपको ये 3D पॉप अप घर बनाने के लिए चाहिए थोड़ा कार्ड बोर्ड पेपर, साधा पेपर, रंगीन पैंसिल और गोंग सबसे पहले चार समकों ट्रिकोन यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल, दो पीले और दो सफेब, कार्ड बोर्ड पेपर से काट लीजिए अब एक छोड़कर एक रंगों के ट्रिकोनों को नीचे की तरफ कागस की पट्टी से चिपका दीजिए इससे आपको एक पिरामिट मिल जाएगा, इस पिरामिट को दबाने से ये रंबस बन जाएगा, इसको दबाईए जिससे ये सदा एक ही दिशा में मुड़े अब दो आयत काटिये, जो मुड़े वे रोंबस से थोड़े बड़े हो इन आयतों को सफेध रिकोणों पर चिपका दीजिए अब जब आप इसे दबाएंगे, तो आप इसको पूरी तरह मोड पाएंगे और आपको ऐसी सरंचना दिखेगी ये घर की छट है अब और एक बड़ा आयत बनाईए जिससे घर की चारों दिवारे बनेंगी आयत की लंबाई त्रिकोण की लंबाई से चार गुना होनी चाहिए हर तरफ दरवाजे और खिड़की बनाईए अब छट को इन दिवारों के उपर रख दीजिए और छट के दो आजू-बाजू के त्रिकोणों के आधार को दिवारों पर चिपका दीजिए अब अगर आप दिवार को दवाएंगे तो पूरा घर मुड जाएगा और छट उपर की ओर चली जाएगी अब दो त्रिकोणों को हमने जिन दिवारों पर चिपकाया था उन्ही दो दिवारों के आधारों को उस कार्टबोड के आधार पर चिपका दीजी जिस पर घर खड़ा होगा आपको याद रखना है कि वही दो दिवारे होनी चाहिए जिन पर हमें त्रिकोंट चिपकाए थे आप आधार एक बड़े से कार्डबोट से बना सकते हैं या ये कार्डबोट आप एक किताब के कवर से भी बना सकते हैं और लिजे जोपड़ी तयार है अब घर की कोई प्रश्ट भूमी जैसे पहाड भी बना सकते हैं यहां आप पूरा 3D पॉप अप घर देख सकते हैं आप इसे फोल्ड कर सकते हैं और खोल कर वापस खड़ा भी कर सकते हैं उमीद है आपको इस 3D पॉप अप घर को बनाने में आनन्द आया होगा और अब समय है कुछ सोचने का हमने पॉप अप छट को एक चौकोर पिरामिट के आकार का बनाया है क्या आप इसे पंचबुच पिरामिट बना सकते हैं जिसमें 5 समकोन ट्रिकोन होते हैं या शककोन पिरामिट बना सकते हैं जिसमें 6 समकोन ट्रिकोन होते हैं हमें उत्तर जरूर भेचिएगा धन्यवाद